नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? आपको आपके मैनिफेस्टेशन के लिए कुछ करना ही नहीं है। Kuch nahi karna यार, बस आपके फ़ोटो भेज दो मुझे। आपके टांग की, आपके हाथ की, आपके पैर की, आपके यहाँ की, आपके वहाँ की, पता नहीं कहाँ-कहाँ की। मैं जो फ़ोटो माँगूँ वो भेज दो और मैं आपको कुछ पूजा पाठ की चीज़ें बता दूँगी और मैं आपके मैनिफेस्टेशन के लिए पूजा करूँगी, ठीक है? आपको अपने सबकॉन्शियस पर काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपने थॉट पर काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपनी नेगेटिविटी पे काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अंदर क्या चल रहा है उस पर काम करने की कोई ज़रूरत नहीं है, काम करूँगी मैं। ओ सुनो, ये मैनिफेस्टेशन है, हलवा नहीं है, ठीक है? ये मैनिफेस्टेशन के नाम पर Fraud हो रहे हैं, फुल फुल Fraud हो रहे हैं कि हम तुम्हारे नाम की पूजा कर देंगे, हम ये कर देंगे, तो तुम्हारे नाम की पूजा करने से वो मैनिफेस्टेशन कंप्लीट हो जाएगा। क्यों? उनके भगवान, उनकी पूजा पाठ आपसे अलग हो गए। आप अपनी एनर्जी पे काम करिए। देखिए मैनिफेस्टेशन का सीधा-सीधा सा मतलब है आपका सबकॉन्शियस माइंड अगर उस बात को लेकर के प्रोग्राम हो गया है, आप उस एनर्जी को अंदर से रेडिएट कर रहे हो। आप क्या सुनते हो यार? पहले तो ये सोचो आप वीडियोज़ में सुनते क्या हो? आप क्या सुनते हो मेरे वीडियो में जा करके वो बताओ मुझे कि क्या सुनते हो? सबकॉन्शियस की प्रोग्रामिंग, सेल्फ लव, अपनी हीलिंग, अपने आप की एनर्जी को चेक करो, अपने आप के ऊपर काम करो, सेल्फ लव करो, जो भी पूजा पाठ करने हैं खुद से करो ना यार, उतना ही भगवान सामने वाले का, उतना ही भगवान आपका भी है। आपके अंदर ही बैठा हुआ है वो। मैंने आज तक, आज तक, आज तक की मैं बात कर रही हूँ, लॉ ऑफ अट्रैक्शन का कोई कोर्स ही नहीं किया है कि आप लोग आओ मेरे पास में रजिस्टर करो और मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन का कोई कोर्स दे दूंगी आपको। क्या है ये? लॉ ऑफ अट्रैक्शन के मैं सारे वीडियोस आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ। हाँ, एक हीलिंग होती है, हीलिंग के मैं सेशंस लेती हूँ। हीलिंग के सेशंस की यार देखो बात अलग है, वहाँ पे एक कलेक्टिव एनर्जी है, सब लोग मिल करके हील कर रहे हैं, हम साथ में मिल करके वो सारी चीजें कर रहे हैं, उसमें भी कोई पूजा पाठ नहीं है भैया, और आपके अंगों की फोटो भी नहीं मांगी जा रही है। अब समझो अगर कोई भी हीलर आपसे आपके यहाँ के अंग की, वहाँ के अंग की, यहाँ की, वहाँ की कोई फोटो मांगता है ना, बी केयरफुल भाई, पहले ही सतर्क हो जाओ कि क्यों क्यों देनी है फोटो? फोटो देने से क्या हो जाएगा? आप मेरे यहाँ के अंगों की फोटो देख भी लेंगे तो उससे होगा क्या? आपको थोड़ा सा समझ आता है, आप नहीं समझदार होगे ना, इस तरीके के Fraud होते चले जाएंगे, क्योंकि आप होते हो डाउन एनर्जी में, नेगेटिव एनर्जी में। दुनिया की कोई भी ताकत लगा के बस आपको अपना मैनिफेस्टेशन कंप्लीट कर लेना होता है, इसलिए ऐसे लोग आपका फायदा उठाते हैं। मेरे पास जब कॉल काउंसलिंग भी होती है ना आप लोगों की, मेरे पास कॉल में भी आते हैं ना जो लोग, बहुत सारे लोग आते हैं, मैं मना करती हूँ मत आओ मेरे पास। मैं वीडियोस के अंदर हर एक चीज़ शेयर करती हूँ। अब अगर नहीं हो रहा है मैनिफेस्ट, नहीं कर पा रहे हो, कहीं पर बहुत बुरी तरीके से फंस गए हो, बिल्कुल ही समझ नहीं आ रहा है, एकदम ही स्टक फील कर रहे हो, तब आओ, तब आओ, तब मैं कॉल पर। और क्या बात है, देखिए क्या होता है ना, आप लोग इतने ज़्यादा ना डरे हुए होते हो, अपनी मैनिफेस्टेशन को लेकर के इतने डेस्परेट होते हो कि सामने वाला इंसान है ना फिर आपका ऐसे में फ़ायदा उठाता है। प्लीज़ यार, प्लीज़ हाथ जोड़ती हूँ, मैनिफेस्टेशन का सीधा-सीधा मतलब आपके सबकॉन्शियस से है, आपकी एनर्जी से है। आप अपने आप को संभालो पहले। अगर आप नेगेटिव हो, आप परेशान हो, आप दुखी हो, ऐसे लोग आपकी स्थिति का फ़ायदा उठाएंगे और आप नेगेटिव और परेशान बने ही रहोगे, उससे कोई फ़ायदा नहीं पहुंचने वाला है।
कोई फ़ायदा नहीं पहुँचने वाला है। हाँ, आप हील करते हो, आप कहीं से रेकी हीलिंग ले रहे हो या आप हील कर रहे हो, ठीक है? वहाँ पर भी आपकी चैंटिंग चल रही है, आप पूरा एकदम एक एनर्जी के अंदर डूबते चले जा रहे हो और वो बताया जा रहा है, फ़ील करवाया जा रहा है कि यार ये हो रहा है। ऐसा नहीं हो रहा है कि आप हवा में मैंने मैं आपकी पूजा कर दूँगी, मैं आपकी पूजा कर दूँगा, आओ मैं आपका मैनिफेस्टेशन कंप्लीट कर दूँगा, अब तुम अपनी मैनिफेस्टेशन के लिए फलाना-फलाना 2-2 घंटा, 3-3 घंटा ये वाली पूजा करो। मत फँसो ऐसे सब चक्करों में, ठीक है? मैनिफेस्टेशन बहुत क्लियर कट सबकॉन्शियस माइंड का गेम है। प्लीज़ उसको ध्यान से समझ करके अगर आप करोगे तो आप अपने मैनिफेस्टेशन को खुद ब खुद ही पूरा कर सकते हो यार। क्यों ये सारी चीज़ों में फँस रहे हो यार? ऐसे में आप सिर्फ और परेशान होने वाले हो, कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला है आपको। आप ही का नुकसान है, हर चीज़ का नुकसान है, आपके इमोशंस का नुकसान है, आपके पैसे का नुकसान है, आपकी एनर्जी का नुकसान है, आपके समय का नुकसान है। आप एक बात बताओ, ऐसे में कैसे हो सकता है? आप वीडियो में क्या सुनते हो यार? मैं तो मैं सच में बता रही हूँ, मैं जब ऐसी बातें आती हैं ना मेरे सामने, मैं थोड़ी-सी हैरान हो जाती हूँ कि क्या है ये? क्या है ये? वो लोग तो जो कर रहे हैं, कर रहे हैं यार, वो बस अपना फ़ायदा देख रहे हैं। ठीक है? वो मुझे नहीं पता कि आपके अंगों की फ़ोटो, खैर पता सबको सब है यार, पर आप लोग थोड़ा-सा दिमाग लगा लो ना यार, थोड़ा-सा तो दिमाग लगा लो। यहाँ पर ऐसे भी लोग हैं, मेरे ही इंस्टाग्राम के बिल्कुल मेरा जैसा ही नाम उठा करके अकाउंट्स बनाते हैं और वहाँ पर आप लोगों को जा करके पर्सनल अकाउंट है, पर्सनल अकाउंट है, ऐसा करके मैसेज करते हैं, आप लोग उसमें भी फंस जाते हो, जबकि मैंने दिया क्या वो आईडी आपको? अगर मैं दूँगी तो यहाँ चैनल पर दूँगी ना यार, मैं बताऊँगी ना कि ये रहा मेरा आईडी, या ये चल रहा है, मैं बताऊँगी ना। मेरा कुछ भी होता है मैं कम्युनिटी के में जाकर के पोस्ट करती हूँ ना, बार-बार ये बताती हूँ ना कि देखो ये हमारा चल रहा है। अगर आप देखो, मैं यहाँ पर भी बोलूंगी कुछ भी मैंडेटरी नहीं है, कुछ भी मैंडेटरी नहीं है मेरे पास में। अगर आप मेरे किसी हीलिंग सेशन में आते हो, मैंडेटरी नहीं है, ठीक है? मेरे से आप कोई क्रिस्टल लेते हो, मैंडेटरी नहीं है, आप खुद से भी कर सकते हो ये सारी चीजें। मेरे साथ कॉल लेते हो, कॉल के लिए तो मैंने हजार बार बोला है, हजार बार बोला है और आज भी बोल रही हूँ, आप लोग वीडियोस हैं मैं डालती हूँ, इसीलिए डालती हूँ ताकि आप उसको अच्छे तरीके से समझो। समझा करो ना, सिर्फ ऊपर ऊपर चार मैनिफेस्टेशन के लोग मत लग जाया करो यार। मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन के ऊपर डीप में जा जाके डिटेलिंग कर करके छोटे छोटे टॉपिक, छोटे छोटे वीडियो डेली पोस्ट करती हूँ। किस लिए पोस्ट करती हूँ? आपके लिए पोस्ट करती हूँ ना, इसलिए पोस्ट तो नहीं करती हूँ कि आप जा करके इस तरीके के किसी को अपने फोटो जा जा करके भेजो, क्योंकि वो सामने वाला आपका मैनिफेस्ट कर देगा। आपसे ज्यादा बड़ी ताकत सामने वाले के पास में नहीं है, अगर वो ताकत को आप खुद से जागृत कर लेते हो तो। वो आपने अपने अंदर ही दबा दी, उसको कुचला दिया, उसके ऊपर काम नहीं करना है और दूसरे इंसान को बोल रहे हो कि वो आपके लिए मैनिफेस्ट कर देगा, आपकी फोटोज मंगवाऊंगा कि सीरियसली आपको ये लगता है? आप परेशान होने वाले हो।
और ऐसे लोगों को आप बढ़ावा दे रहे हो। इस दुनिया में ना आपके अलावा आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी करने की ताकत किसी के भी पास नहीं है। मेरी मैनिफेस्टेशन पूरी करने की ताकत मेरे पास है, मुझे उसके ऊपर काम करना पड़ेगा। बिल्कुल वैसे ही आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी करने की ताकत आपके पास है। ब्रह्मांड में वो ताकत किसी को दी नहीं गई है, इसीलिए तो आपको यूनिक बना करके पैदा किया गया है। यार कम ऑन, किस दिन समझोगे आप और किस दिन आप ऐसे Fraud से बचना शुरू कर दोगे? क्या कर रहे हो यार? मैनिफेस्टेशन ये होता है क्या? मैनिफेस्टेशन क्या होता है पहले वो तो समझ लो। किसी एक बात की एनर्जी, फ्रीक्वेंसी, थॉट, आपके विचार, उस चीज़ के साथ में आपकी फीलिंग्स, आपकी हर एक चीज़, वो जो भावनात्मक रूप से आपके अंदर से निकल रहा होता है, आप जो हो रहे होते हो वो आप मैनिफेस्ट कर रहे होते हैं। It's very simple. मैं यहाँ किसी का नाम नहीं ले रही और मैं यहाँ किसी के बारे में एक्चुअली बोल भी नहीं रही हूँ। मैं सिर्फ बता रही हूँ कि आपका मैनिफेस्टेशन सिर्फ आप पूरा कर सकते हो, सोच के, समझ के, उन छोटी-छोटी चीज़ों के ऊपर काम करके जिनसे आसानी से आपका मैनिफेस्टेशन पूरा हो सकता है। ऐसी चीज़ों में फंस के आपको दुख होगा, आपको परेशानी होगी, आपका समय भी बर्बाद होगा और मिलेगा कुछ नहीं। मैंने पहले भी बोली ये बात, मेरा लॉ ऑफ अट्रैक्शन पर कभी जिंदगी में कोई कोर्स नहीं आने वाला है और पेड तो बिल्कुल ही नहीं, इम्पॉसिबल, क्योंकि लॉ ऑफ अट्रैक्शन का कोई कोर्स ही नहीं है। हाँ, हीलिंग के होते हैं क्योंकि हम खुद भी हीलिंग लेते हैं, हम खुद भी हीलिंग की ट्रेनिंग करते हैं। हीलिंग होती है, मैं समझती हूँ हीलिंग है, क्योंकि वहाँ पर एनर्जी और इन सारी चीज़ों के ऊपर हम समझ करके वहाँ पर काम करते हैं, है ना। मेडिटेशंस होते हैं और भी बहुत सारी तरीके की हीलिंग होती है। हीलिंग अलग पार्ट है जो आपको हेल्प करता है हील होने में, लेकिन उसके अलावा ये जो दूसरी चीज़ें हैं, आओ मैं मैनिफेस्टेशन करवा दूं, आओ मैनिफेस्टेशन के नाम पर ये इतनी सारी पूजाएं हो रही हैं, क्या है यार? आप एक दिया भी दिखाओगे ना और भगवान के सामने जाकर के ग्रेटफुल हो जाओगे यार, thank you बोल दोगे ना, इतने में भी आपका मैनिफेस्टेशन कंप्लीट हो सकता है। बस अंदर काम करना होता है। मत ना फंसो यार। पहले इतना सब कुछ इस चीज को लेकर के रायता फैला हुआ है, पूजा पाठ और इन सारी चीजों के नाम पर लोग पता नहीं क्या क्या कर रहे हैं। मैनिफेस्टेशन को भी इसमें घुसा दिया और उसमें नहीं गलती हम जैसे लोगों की, गलती आप जैसे लोगों की जो जाते हैं, उनकी गलती तो है ही नहीं, उनको तो मिल गया आपके जैसा बकरा। मैं यहाँ पर आप सबसे ना अपने लिए भी ना रिक्वेस्ट कर रही हूँ, ठीक है। मेरा लॉ ऑफ अट्रैक्शन को लेकर के कभी कोई कोर्स ना रहा है ना आएगा, कभी लाइफ में नहीं आएगा। हाँ, अगर लॉ ऑफ अट्रैक्शन के ऊपर कोई कोर्स चलाना होगा या मुझे कोई शीट डालनी होगी या कुछ भी होगा, मैं यहाँ पर आप लोगों के साथ में शेयर कर दूंगी बस।
मेरे लॉ ऑफ अट्रैक्शन के ऊपर जाकर के एक बार ये वीडियोस ध्यान से यार समझ तो लो यार, नहीं मैं अच्छी लगती ना तो कोई बात नहीं, मत देखो, कान आँख बंद करके सुन तो लो मैं क्या बोलने की कोशिश कर रही हूँ, उतना तो समझ लो यार। मुझे नहीं पता, मत करो, आइंदा से ध्यान रखो। आपसे कोई भी आ, आपकी फ़ोटोज़ माँगता है, आपसे कोई भी ऐसी थोड़ी-सी वैसी वाली कुछ बातें करता है, आपसे आपके पार्टनर के बारे में या आपकी सेक्स लाइफ के बारे में या ऐसी कोई बातें जो होती हैं वो आपसे करता है, बी केयरफुल। नहीं, नो मीन्स नो है, नहीं। कुछ चीज़ें प्राइवेट होती हैं, प्राइवेट ही रखनी चाहिए। आपका शरीर प्राइवेट है, प्राइवेट रखो। वो वाली बातें आपकी हैं, आपके पार्टनर के बीच के हैं। हाँ, बातों बातों में कोई बहुत मेजर पॉइंट है जहाँ पर कुछ डिस्कशन करना है या पूछना ही है आपसे कि आपका क्या रिलेशन था या ऐसा था क्या, उतना बताओ जितना बहुत ज़रूरी है। ज़्यादा खुल-खुल करके अपनी बातें बोलने की भी ज़रूरत नहीं है। इन सारी चीज़ों से फ़ायदा उठाया जा रहा है। प्लीज़ यार बी केयरफुल यार। मैनिफेस्टेशन को जब ऐसे बनाया जाता है ना, मेरे को अंदर से ना दुख लगता है यार, मुझे हर्ट होता है, मुझे बुरा लगा ये सुन करके। आपसे कोई भी फ़ोटोज़ माँगता है, आपसे कोई भी उल्टी सीधी बात करता है, आपसे कोई भी मैनिफेस्टेशन के नाम पर एस्ट्रोलॉजी, एस्ट्रोलॉजी के नाम पर मैनिफेस्टेशन, उसको ग्रह नक्षत्र, उसको अपनी पूजा पाठ में जोड़ देना, अपनी पूजा पाठ करवा के आपका मैनिफेस्टेशन करवाना, ये सारी बातें अगर करता है तो प्लीज़ आप समझिए वो दो तीन चीज़ों को एक साथ जोड़ करके आपके सामने परोस रहा है और कहीं ना कहीं आपकी उस चीज़ का फ़ायदा उठाया जा रहा है। सिंपल है, क्योंकि मैनिफेस्टेशन से ज़्यादा सिंपल कुछ भी नहीं है। आपको अपने ऊपर काम करना है, अपने अंदर काम करना है, अपनी एनर्जी पे काम करना है, पॉजिटिव बने रहना है, अपने थॉट्स को देखना है, बस, इसके अलावा कुछ नहीं। और मैं ये जो बात कर रही हूँ ये हीलिंग सेशंस के लिए नहीं कर रही हूँ, क्योंकि हीलिंग होती है, सब अपने अपने तरीके से जाते हैं। जैसे मैंने खुद भी रेकी के कोर्सेज किए हुए हैं और भी बहुत तरीके के हैं, विपस्सना मैं गई हुई हूँ, इसके अलावा भी बहुत सारे मेडिटेशन के कोर्सेज हैं, मेडिटेशंस हैं, जो भी है, जो भी मैं ले सकी, जो भी मैं कर सकी, वो सारी चीज़ें ठीक है। लेकिन लॉ ऑफ अट्रैक्शन का ऐसा कोई कोर्स नहीं है और दूसरी चीज़ ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिसे मैं कर दूंगी तो आपकी मैनिफेस्टेशन पूरी हो सकती है। बस मैं आपके लिए यार प्रे कर सकती हूँ, वो तो मैं यहाँ पे भी कर सकती हूँ। मैं आपको ब्लेस कर सकती हूँ, वो तो मैं यहाँ पे भी कर सकती हूँ। मैं आप सबके लिए ग्रेटफुल हो सकती हूँ, वो तो मैं यहाँ पे भी हो सकती हूँ। मैं अफर्मेशन दे सकती हूँ कि यार आप सबकी मैनिफेस्टेशन पूरी हो जाए और आपकी सबकी सब सक्सेस स्टोरीज मेरे पास में आ रही हूँ, वो तो मैं यहाँ पर भी कर सकती हूँ। उसके लिए अलग से मेरे को कोई पूजा पाठ का नाटक रचाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं जानती हूँ कि वो शक्ति आपके अंदर है और आप अपनी मैनिफेस्टेशन को खुद से पूरा कर सकते हो। प्लीज़ यार प्लीज़, मैं इतनी लंबी बात अगर इस टॉपिक पे कर रही हूँ ना तो मैं आप सबके हाथ जोड़ती हूँ, Please at least law of attraction की कम्युनिटी के लोगों, यहाँ से सबकॉन्शियस के अंदर बात डालने की चीज़ें सीखो, अपनी एनर्जी पे, अपने वाइब्रेशन पर, अपने अलाइनमेंट पर, अपने थॉट्स पर, आप कैसा सोच रहे हो, कैसा फील कर रहे हो, उस चीज़ के ऊपर काम करो। इतने में मैनिफेस्टेशन समझ आ जाएगा। और अगर नहीं आ रहा है तब भी समझ में ना, तो भी ऐसी जगह जाने की ज़रूरत नहीं है आपको। प्लीज़ कॉल्स मेरे भी चलते हैं, आप लोग कॉल्स पे भी आते हैं, वहाँ पे भी मैं आप सबसे कह रही हूँ, पहले वीडियोस देखो, अच्छे से फॉलो करो, लग के फॉलो करो, पूरा समय दे करके फॉलो करो, एक एक वीडियो की ना बारीकी बारीकी वाली बातें ना समझो और फिर उसको उतारो, देखो आप मैनिफेस्ट कर लोगे। जहाँ लग रहा है नहीं हो रहा यार, बहुत ही हालत खराब, तब मैं होती हूँ, और उसके लिए मैंने कभी नहीं बोला कि कंपलसरी है, आज भी बोल रही हूँ कि कोई कंपलसरी नहीं, फॉलो करो और हो जाएगा। प्लीज प्लीज ये मत करो, प्लीज। I love you. अपना अपना रखो ख्याल, अपने आप से करो ढेर सारा प्यार ताकि आप अट्रैक्ट करो ढेर सारा प्यार। लव you. ज़्यादा ही बोल देना मैंने, समझ जाओ यार प्लीज़।